आपने निजी कंपनियों को जाना और उनको बनाने के लिए किस तरह के नियमों का पालन करना पड़ता है ये भी जाना। आइए अब हम देखते हैं कि निजी कंपनियों के लाभ क्या हैं, यानी एडवांटेजेस की बात करेंगे अब हम। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इनके कुछ लाभ जो है आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। जो पहला लाभ है वो कहता है सरल निर्माण। तो सार्वजनिक जो कंपनी होती है उसके निर्माण की अपेक्षा जो निजी कंपनियां हैं उनका निर्माण सरल रहता है, क्योंकि इनके निर्माण के समय उतने वैधानिक जो ऑब्लिगेशंस आते हैं या जितनी समस्याएँ आती हैं वो सार्वजनिक कंपनियों के निर्माण की तुलना में कम होती है, बहुत ही ज़्यादा कम होती है, हम यह कह सकते हैं। साथ ही साथ जो निजी कंपनियां होती हैं उनका निर्माण दो व्यक्ति भी मिलकर कर सकते हैं, उनकी स्थापना जो है दो व्यक्ति मिलकर कर सकते हैं। तो अगर हम कंपैरिजन करें सार्वजनिक कंपनी की, तो कंपैरेटिवली जो निजी कंपनी है उनका निर्माण जो है वो आसान होता है और उसमें जो वैधानिक समस्याएँ आती हैं वो बहुत ही कम होती हैं। आगे बढ़ते हुए देखते हैं इसका अगला लाभ। इसका अगला लाभ कहता है कि व्यापार प्रारंभ करने की सुविधा। अब जब कंपनी का निर्माण हो चुका है तो इसे अलग प्रकार की किसी डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत नहीं होती। जैसे ही निजी कंपनी को समामेलन प्रमाण पत्र मिलता है, ये अपने व्यापार के कार्य को शुरू कर सकते हैं। जैसे अगर हम सार्वजनिक कंपनियों की बात करें तो इन्हें बहुत सारे डॉक्यूमेंटेशन वर्क की आवश्यकता होती है, ऐसा निजी कंपनियों के साथ नहीं होता। आगे बढ़ते हुए देखते हैं गोपनीयता। गोपनीयता क्योंकि निजी कंपनियां ऐसे होती हैं कि ये अपने वर्क को क्या है, थोड़ा इनका जो वर्क है वो पब्लिश नहीं होता, केवल इन्हें अपने जो अकाउंट्स हैं उनको ऑडिट कराना आता है और रजिस्ट्रार ऑफिस में भेजना पड़ता है, लेकिन ये जो होती हैं अपने सारे डिटेल्स को सबके सामने नहीं रखती। तो इस स्थिति में यह होता है कि इन कंपनियों की जो गोपनीयता है वो हमेशा बनी रहती है। चौथा लाभ कहता है कि पारस्परिक सहयोग व विश्वास की भावना। अब देखिए, आप निजी कंपनी को देखेंगे तो यहाँ पर जो है कंपनियाँ एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेशन से चलती हैं, क्योंकि जैसे हमको समाज में रहना है तो समाज में रहने के लिए लोगों के बीच कोऑर्डिनेशन होना ज़रूरी है, तभी वो लॉन्ग टर्म क्या कर सकते हैं, एक दूसरे के साथ कर रह सकते हैं। उसी तरह अगर हम निजी कंपनियों को देखें तो चूँकि ये आ, क्या पर्सनल लेवल पे चलाई जाती है, है ना, प्राइवेट कंपनीज पर्सनल लेवल पे चलाई जाती है, इनका खुद का व्यवहार लोगों से, साथ ही साथ अपने जो अंशधारी हैं और अपने कॉम्पिटिटर्स हैं उनका इनका जो बेसिक इनका बिहेवियर होता है, ये एक बहुत बड़ा मुद्दा होता है, क्योंकि इनका जो काम करने का पैटर्न ये होता है, क्योंकि इनको मार्केट में लॉन्ग टर्म रहना है और सस्टेन करना है, बहुत दूरी चलना है, तो इनके लिए क्या करना होता है कि इन लोगों के बीच जो है पारस्परिक सहयोग व विश्वास की भावना होना ज़रूरी है। तभी जो प्राइवेट कंपनीज़ हैं वो लॉन्ग टर्म बेसिस पे मार्केट में बने रहेंगी और अपने कार्य को आगे बढ़ाएँगी। आगे देखते हैं अगला लाभ। अगला लाभ कहता है कि कार्य तथा प्रतिफल में प्रत्यक्ष संबंध। अब देखिए बच्चों, जो प्राइवेट कंपनीज़ में जो मेंबर्स होते हैं या हम कह सकते हैं एम्प्लॉयज़ होते हैं, वो कंपैरेटिवली ज़्यादा डेडिकेटेड होते हैं टुवर्ड्स their work, मतलब अपने कार्य के लिए वो ज़्यादा ही समर्पित होते हैं हम कह सकते हैं। वो मन लगा करके समर्पण भाव से अपने कार्य को अच्छी तरीके से अंजाम देते हैं, क्योंकि प्राइवेट कंपनीज़ जो होती हैं कंपैरेटिवली समटाइम्स ऐसा पाया गया है, ये बड़ी कंपनियों में ही पॉसिबल है कि जो प्राइवेट कंपनीज़ होती हैं, चूँकि इनके पास जो है अगर आप देखें तो ये लोग एक प्रकार का असेसमेंट कराते हैं, तो जो एम्प्लॉयज़ जिनका असेसमेंट अच्छा होता है हम कह सकते हैं उन्हीं का अप्रेज़ल होता है या उनको ही इन फ्यूचर प्रमोशंस और, और भी अलग-अलग फैसिलिटीज़ प्रोवाइड हो सकती हैं। तो एक जो लालसा होती है आगे बढ़ने की, वो व्यक्ति को क्या करता है, इस तरह के कार्य को करने की भावना पैदा करता है हम कह सकते हैं। जैसे कि अब स्टेटमेंट में आप देख रहे हैं कि कार्य तथा प्रतिफल में प्रत्यक्ष संबंध, तो अगर हम अच्छा कार्य करेंगे तो हमारा प्रतिफल भी उतना ही अच्छा होगा। ये विचार रखते हुए जो प्राइवेट कंपनी के एम्प्लॉयज़ होते हैं वो क्या करते हैं, पूर्ण समर्पण भाव से अपनी कंपनी के लिए कार्य करते हैं। जो अगला लाभ है वो कहता है प्रत्यक्ष संबंध। अब ये किस प्रकार से प्रत्यक्ष संबंध हो सकता है, जो जैसे कि हमने एकल स्वामित्व में देखा था, यानी सोल प्रोप्राइटरशिप में देखा था कि जो एकल स्वामी होता है या वो व्यवसायी जो एकल स्वामित्व करता है, सोल प्रोप्राइटरशिप का स्वामी होता है, वो क्या करता है, वो अकेले ही सारी चीज़ों से डील करता है, क्योंकि वो मालिक होता है, तो साथ ही साथ उसको सारे डिपार्टमेंट्स जो उसके अलग-अलग हैं वो उसको देखने पड़ते हैं, चाहे उसको अपने व्यवसाय से रिलेटेड वस्तुओं को ख़रीद कर लाना है या अपनी वस्तुओं को बेचना है, अपने कस्टमर से उसका बिहेवियर है, सब कुछ। ये क्या होता है, एकल प्रोप्राइटरशिप में हमने देखा हुआ है ना, सोल प्रोप्राइटरशिप में या एकल स्वामित्व में हमने देखा हुआ है। उसी तरह क्या होता है, कंपनी में भी क्या होता है, कंपनी चूँकि हम निजी कंपनी की बात कर रहे हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर जो होता है ग्राहक और मालिकों के बीच का संबंध जो है बहुत मधुर बनाने की कोशिश की जाती है। सिंपल सा ऑब्जेक्टिव या गोल ये होता है कि मार्केट में किस तरीके से जो है बने रह पाएँ, साथ ही साथ अपने कस्टमर को सेटिस्फाई करें और उसके साथ साथ ज़्यादा से ज़्यादा मार्केट को किस तरीके से कैप्चर किया जा सके। तो जो मेन मुद्दा रहता है वो यही होता है, इसीलिए यहाँ पे जो प्रत्यक्ष संबंध है वो निजी कंपनी का एक लाभ काउंट किया जाता है या इसको उसके अंतर्गत लिया जाता है। तो बच्चों इस तरीके से हमने निजी कंपनी के लाभों को जाना, जो कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। पहला था सरल निर्माण, दूसरा था व्यापार प्रारंभ करने की सुविधा, तीसरी थी गोपनीयता, चौथा था पारस्परिक सहयोग और विश्वास की भावना, पांचवा है कार्य तथा प्रतिफल में प्रत्यक्ष संबंध और छठवां है प्रत्यक्ष संबंध। अब हम देखते हैं कि निजी कंपनियों के दोष क्या हैं। जैसे कि हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, उसी प्रकार निजी कंपनियों में लाभ होने के साथ साथ कुछ दोष भी पाए जाते हैं। जो पहला दोष आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वो कहता है कि सीमित आर्थिक साधन। देखिए बच्चों, जैसे कि आप जानते हैं कि हमने इनकी मेंबर्स की संख्या काउंट की थी उस समय, तो कम से कम दो होने चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा कितने हो सकते हैं, 200 हो सकते हैं, है ना। उसमें भी क्या होता है, अधिनियम जो है इन पर एक प्रतिबंध लगाता है कि ज़रूरत से ज़्यादा ये मेंबर्स को और इन्वॉल्व ना कर सके, ताकि आगे बिजनेस को करने में और उससे डॉक्यूमेंटेशन वर्क और और भी चीज़ें होती हैं जो उनको करने में समस्या आती है। तो यहाँ पे जब मेंबर्स या अंशधारियों की संख्या को निश्चित कर दिया गया है, 200 कर दिया गया है, तो पूंजी भी उतनी ही लिमिटेड पोर्शन में आएगी, है ना। तो जब पूंजी सीमित, इस तरह से क्या होता है कि जब मेंबर्स सीमित हैं तो पूंजी भी सीमित हो जाएगी। तो जैसे कि पहला स्टेटमेंट कह रहा है कि सीमित आर्थिक साधन, तो यहाँ पे जैसे ही अंशधारी और मेंबर्स लिमिट कर दिए गए या उनको सीमित कर दी गए, उसी तरीके से उनके सीमित होते ही जो आर्थिक साधन इकट्ठे हो रहे थे या उनके द्वारा जो पूंजी इकट्ठी हो रही थी वो भी सीमित हो गई। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इसका अगला दोष। अगला दोष कहता है सुरक्षा का अभाव। निजी कंपनी में ये एक बहुत इंपॉर्टेंट दोष है जो सामने आता है। देखिए बच्चों, बहुत सारी चीज़ें होती हैं कि निजी कंपनी में हम देखते हैं कि पार्शलिटी बढ़ जाती है। पार्शलिटी मतलब कि आ, कह सकते हैं हम कि एक प्रकार का लोगों से भेदभाव किया जाता है, है ना। उसके साथ साथ अपने कंपनी में किसको रखना है, किसको नहीं रखना है, इवन किसका प्रमोशन करना है, है ना, किसको किस पोस्ट पे रखना है, किसको किस तरह की फैसिलिटीज़ देना है, इस तरह की सुरक्षा का अभाव पाया जाता है। ये जो सुरक्षा का अभाव होता है न कि केवल कर्मचारी लेवल पे होता है, मतलब एम्प्लॉय लेवल पे, बल्कि साथ साथ प्रबंधन यानी मैनेजमेंट लेवल पे भी पाया जाता है। क्योंकि जो होल एंड सोल जो होता है, स्वामी जो होता है, वो ये सारे डील्स करता है और समटाइम्स इन डील्स को या डिसीजंस को लेते समय वो क्या हो जाता है, पार्शल हो जाता है लोगों के बीच। उसका खुद का बिहेवियर सामने वाले व्यक्ति से कैसा है या सामने वाले व्यक्ति का बिहेवियर उससे कैसा है, उन दोनों के बीच कैसे टर्म्स बने हुए हैं, कितना कोऑर्डिनेशन लेवल है, सब कुछ जो है कैलकुलेटेड रहता है। यहाँ पे हम कह सकते हैं सबकी गणना होती है और उसके हिसाब से फिर डिसीज़न लिया जाता है। तो यहाँ पे जो है प्रबंधन में ही नहीं बल्कि कर्मचारी लेवल पे हम कह सकते हैं सुरक्षा का अभाव पाया जाता है। जो अगला दोष है वो कहता है निजी कंपनियों की उपेक्षा। अब जो है सरकार जब भी किसी भी तरह का फंड रिलीज़ करती है तो वो कंपैरेटिवली जो ज़्यादा महत्व देती है वो किसको देती है, वो सार्वजनिक कंपनियों को देती है ना, वो निजी कंपनियों को नहीं देती। तो यहाँ पर भी देखा गया है कि निजी कंपनियों की उपेक्षा की गई है सरकार के द्वारा। तो बच्चों इस तरीके से आपने निजी कंपनियों को जाना, उसके नियम, किन नियमों का पालन करने पर जो है एक निजी कंपनी का निर्माण किया जा सकता है वो जाना। वो पांच नियम मैंने आपसे चर्चा किए थे। इसके साथ आपने लाभ जाने और निजी कंपनी के दोष जाने। आइए हम निजी कंपनी के विशेषाधिकार जानते हैं कि निजी कंपनियों को ऐसे कौन से विशेषाधिकार प्राप्त हैं। बच्चों जैसे कि आप जानते हैं कि आजकल जो है निजीकरण का दौर चल रहा है, बहुत सी कंपनियों का निजीकरण हो गया है, साथ ही साथ बहुत सी निजी कंपनियां खुल भी रही हैं। तो इन निजी कंपनियों में वृद्धि को देखते हुए उनको विशेषाधिकार जो प्राप्त हुए हैं, आइए हम उसके बारे में चर्चा करते हैं और उसको जानते हैं कि ये विशेषाधिकार क्या है। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, जो पहला विशेषाधिकार आपको दिख रहा है कि दो सदस्यों से ही प्रारंभ हो जाता है। तो मैंने आपको निर्माण के समय ही बताया कि इसका निर्माण इजी होता है कि दो व्यक्ति मिलकर के एक निजी कंपनी का निर्माण कर सकते हैं। फिर दूसरा यहाँ पे विशेषाधिकार की चर्चा हो रही है, वो कहता है कि इस कंपनी के शेयरों के आवंटन पर कोई प्रतिबंध नहीं होता। साथ ही साथ इस कंपनी को व्यापार प्रारंभ करने के लिए कोई प्रमाण पत्र की आवश्यकता नहीं होती। जैसे कि मैंने आपको बताया था, यहाँ पे अगर कंपनीज को एक समामेलन पत्र मिल जाता है, उसके बाद वो अपना व्यापार शुरू कर सकते हैं। फिर उसके बाद आती है इस कंपनी में वैधानिक बैठक करने अथवा उसकी रिपोर्ट वैधानिक कार्यालय भेजना अनिवार्य नहीं होता। इस कंपनी में प्रथम संचालक की नियुक्ति के लिए विज्ञापन देना अनिवार्य नहीं है। क्यों? क्योंकि जो कंपनी का जो स्वामी है वो कंपनी स्टार्ट करने वाला व्यक्ति ही होता है, लगभग ऐसा ही होता है, इसलिए यहाँ पे विज्ञापन देना अनिवार्य नहीं होता। फिर बात आती है कि रजिस्ट्रार कार्यालय में, इस कंपनी की बात कर रहे हैं, निजी कंपनी की, कि इस कंपनी में रजिस्ट्रार कार्यालय में केवल स्थिति वितरण और ऑडिट रिपोर्ट को भेजना पड़ता है। इस कंपनी के संचालकों को ऋण देने के लिए केंद्रीय सरकार की अनुमति नहीं देनी पड़ती और निजी कंपनी का संचालक बनने के लिए योग्यता शेयर खरीदना व अनुमति पत्र पर भरना ये आवश्यक नहीं होता।
इसके अलावा अगर हम देखें तो संचालकों का बार बार अवकाश ग्रहण करना आवश्यक नहीं है और लाभ पद पदों पर अधिकारियों की नियुक्ति कितने ही समय के लिए की जा सकती है। मतलब वो टाइम ड्यूरेशन फिक्स नहीं होता कि आप इतने समय के लिए नहीं, वो जब तक कंपनी का मैनेजमेंट चाहेगा या कंपनी के डायरेक्टर डायरेक्टर्स चाहेंगे तब तक वो व्यक्ति जो है या वो अधिकारी है वो कंपनी का पदाधिकारी बन सकता है। और डायरेक्टर्स को ऐसा लगता है कि नहीं, अब जो है व्यक्ति को ये अधिकारियों को बदलना चाहिए उनके पोस्ट से, तो उस तरह के ट्रांसफ़र्स या जो है प्रमोशंस किए जाते हैं। आगे देखते हैं, अगला जो विशेषाधिकार प्राप्त है वो कहता है कि निजी कंपनी अपने शेयर खरीदने वाले व्यक्ति के अधिक सहायता भी कर सकती है। साथ ही साथ प्रविरण रजिस्ट्रार ऑफिस भेजने की आवश्यकता नहीं होती, अधिकारी के पारिश्रमिक पर रोक नहीं होती और एक ही प्रकार के कंपनियों पर धन का विनियोग करने में कोई रोक नहीं होती। साथ ही साथ संचालकों में बदलाव में सरकार का हस्तक्षेप नहीं होता और बैठक की न्यूनतम कोरम दो सदस्यों से ही पूरा किया जा सकता है। मतलब किसी भी मीटिंग को शेड्यूल करना है उसके लिए लंबी चौड़ी फौज को बुलाने की आवश्यकता नहीं है। जो दो सदस्य जिन्होंने स्थापना की है, निर्माण कार्य किया है, मैं कम से कम नंबर्स बता रही हूँ, उन सदस्यों को बुलाकर क्या किया जा सकता है कि वो बैठक पूरी की जा सकती है। तो बच्चों ये थी निजी कंपनियाँ, है ना। आइए अब हम बात करते हैं सार्वजनिक कंपनियों के बारे में। तो सार्वजनिक कंपनियाँ क्या हैं? वे कंपनियाँ जो निजी नहीं है वे सार्वजनिक कंपनियाँ कहलाती हैं। यही परिभाषा जो है वो दी गई है कंपनी अधिनियम धारा 2013 की धारा दो सात के अनुसार। उनके अनुसार जिन कंपनी, जो कंपनियाँ जो हैं वो निजी कंपनियाँ नहीं हैं, वही कंपनियाँ कहलाती हैं सार्वजनिक कंपनियाँ। अब इन सार्वजनिक कंपनियों के विशेष नियम क्या होते हैं? इनके जो विशेष नियम होते हैं वो होते हैं कि अंशों का हस्तांतरण पर प्रतिबंध नहीं होता, साथ ही साथ अधिकतम सदस्य संख्या पर कोई प्रतिबंध नहीं होता, जैसे कि मैंने आपको बताया था। अधिक न्यूनतम जो होती है सात होती है और अधिकतम कितनी होती है, अनलिमिटेड हो सकती है। उसके बाद अंशों और ऋण पत्रों के लिए जनता को आमंत्रित कर सकते हैं ये लोग। और जो जन निरपेक्ष निक्षेप है यानी पब्लिक डिपॉजिट्स की बात कर रहे हैं, उनके लिए भी जनता को आमंत्रित कर सकते हैं। और उसके बाद जो चुकता अंश पूंजी है, पेड अप कैपिटल की बात कर रहे हैं, तो वो जो पेड अप कैपिटल है उसका जो न्यूनतम राशि है वो पाँच लाख होना चाहिए। ये समय के अनुसार बदलते रहता है। तो अगर हम सार्वजनिक कंपनी को हमने ये समझा, और जैसे कि मैंने पहले भी चर्चा की थी कि जैसे कि प्राइवेट कंपनी में पीवीटी एलटीडी लगा रहता है, ठीक है, वैसे ही सार्वजनिक कंपनी में एलटीडी भी लग सकता है या नहीं भी लग सकता है। तो आप अपनी स्क्रीन पर कुछ ये भारत के सार्वजनिक कंपनियों के नाम देख रहे हैं।
तो इस प्रकार से स्पष्ट है कि सार्वजनिक कंपनियाँ क्या, अगर हम इसके कैरेक्टरिस्टिक्स या उसके मुख्य बिंदुओं को जानें तो आप इस तरीके से भी कह सकते हैं कि जो सार्वजनिक कंपनियाँ हैं उनमें अंशों के हस्तांतरण पर प्रतिबंध नहीं होता। दूसरी चीज़, यहाँ पर जो है सदस्यों की संख्या न्यूनतम सात होती है और अधिकतम अनलिमिटेड हो सकती है। तीसरी चीज़ क्या होती है, यहाँ पर जो पेड अप कैपिटल है या चुकता अंश पूंजी है वो न्यूनतम पाँच लाख होती है। तो इस तरीके से बच्चों ये स्पष्ट होता है। और इसका सबसे इम्पोर्टेंट बात, जो सार्वजनिक कंपनी होती है वो अंशों और ऋण पत्रों में विनियोग के लिए जनता को आमंत्रित कर सकती है। तो ये जो कुछ विशेषताएँ थी इनको हम समझ सकते हैं कि ये सार्वजनिक कंपनी की विशेषताएँ थी। अब बच्चों हमने निजी कंपनियों को भी जान लिया, उनकी डिटेल्स जान ली और सार्वजनिक कंपनी क्या होती है वो भी जान लिया। आइए अब हम इनको कुछ अंतर के माध्यम से और अच्छी तरीके से जानने की कोशिश करते हैं कि निजी कंपनी और सार्वजनिक कंपनी में क्या अंतर है। सार्वजनिक कंपनी तथा निजी कंपनी में अंतर, Difference between public company and private company. अंतर का पहला आधार लेते हैं हम सदस्यों की संख्या। तो जैसे कि आप अच्छी तरीके से जानते हैं कि सार्वजनिक कंपनी में कम से कम सात और अधिक के लिए कोई सीमा नहीं होती। उसी तरह निजी कंपनी में कम से कम दो तथा अधिक से अधिक पचास सदस्य हो सकते हैं। दूसरा अंतर का आधार हम लेते हैं जनता को आमंत्रण। तो सार्वजनिक कंपनी में अगर हम देखें तो इसमें जनता को आमंत्रित किया जाता है, जबकि अगर हम निजी कंपनी में देखें तो इसमें जनता को आमंत्रण देने पर प्रतिबंध होता है। तीसरे अंतर का आधार लेते हैं प्रविवरण यानी प्रोस्पेक्टस। तो सार्वजनिक कंपनी में प्रविवरण पत्र जारी किए जाते हैं और इसके अभाव में स्थानापन्न पत्र जारी किए जाते हैं। वहीं निजी कंपनी में अगर हम देखें तो निजी कंपनी में प्रविवरण पत्र जारी नहीं किए जाते। चौथा अंतर का आधार लेते हैं हम अंशों का हस्तांतरण। सार्वजनिक कंपनी में अगर हम देखें तो इसमें अंशों का हस्तांतरण किया जा सकता है और निजी कंपनी में अगर हम देखें तो इसमें अंशों का हस्तांतरण नहीं किया जा सकता। उसी तरह अंशों के आवंटन की बात करें तो सार्वजनिक कंपनी में अगर हम देखें तो सार्वजनिक कंपनी में अंशों का आवंटन न्यूनतम अभिदान राशि मिलने पर ही हो सकता है और निजी कंपनी में अंशों का आवंटन कंपनी के समामेलन के तुरंत बाद हो सकता है। छठवां अंतर का आधार हम लेते हैं व्यापार का प्रारंभ। तो सार्वजनिक कंपनी में देखते हैं तो इसमें समामेलन के बाद व्यापार प्रारंभ करने का प्रमाण पत्र लेना पड़ता है। इसके विपरीत अगर हम देखें तो निजी कंपनी में इसमें समामेलन के तुरंत बाद व्यापार प्रारंभ कर दिया जाता है।
सातवां अंतर का आधार लेते हैं संचालकों की संख्या। तो सार्वजनिक कंपनी में देखें तो इसमें कम से कम तीन संचालकों का होना आवश्यक है और निजी कंपनी में देखें तो कम से कम दो संचालकों का होना आवश्यक होता है। आठवां अंतर का आधार वैधानिक सभा लेते हैं तो सार्वजनिक कंपनी में अगर हम देखें तो इसमें वैधानिक सभा बुलाना तथा उसकी रिपोर्ट रजिस्ट्रार के पास भेजना अनिवार्य होता है। उसी तरह हम निजी कंपनी में लें तो इसमें वैधानिक सभा बुलाना तथा उसकी रिपोर्ट भेजना आवश्यक नहीं होता है। नौवें अंतर का आधार हम लेते हैं सदस्यों की सूची। तो सार्वजनिक कंपनी में अगर हम देखें तो इस कंपनी में सदस्यों की सूची रखना आवश्यक होता है और अगर निजी कंपनी में अगर हम देखें तो निजी कंपनी के लिए सदस्यों की सूची रखना अनिवार्य नहीं होता है। दसवां अंतर का आधार ले लेते हैं संचालकों का रिटायर होना। तो इसके अंतर्गत अगर हम सार्वजनिक कंपनी को देखें तो इसके अंतर्गत संचालकों द्वारा प्रतिवर्ष पारी के अनुसार अवकाश लेना अनिवार्य है और निजी कंपनी में इसमें देखें तो इसके अंतर्गत प्रतिवर्ष संचालकों का पारी से अवकाश लेना आवश्यक नहीं है। ग्यारहवां अंतर का आधार लेते हैं संचालकों का ऋण। तो सार्वजनिक कंपनी में अगर हम देखें तो सार्वजनिक कंपनी में केंद्रीय सरकार की अनुमति के बिना संचालकों को ऋण नहीं दिया जा सकता और निजी कंपनी में केंद्रीय सरकार के बिना अनुमति के संचालकों को ऋण दिया जा सकता है। बारहवां अंतर का आधार लिखते हैं अंतर नियमों का बनाना, जिसमें हम सार्वजनिक कंपनी में अगर देखें तो इसमें अंत नियमों का बनाना आवश्यक नहीं है और इसमें अंत नियमों का बनाना अति ही आवश्यक होता है, इसमें निजी कंपनी में। अंतिम अंतर का आधार लेते हैं लिमिटेड शब्द का उपयोग। तो सार्वजनिक कंपनी की दशा में नाम के बाद लिमिटेड शब्द का प्रयोग किया जाता है और निजी कंपनी को अपने नाम के बाद प्राइवेट लिमिटेड शब्द का उपयोग करना अनिवार्य होता है। तो बच्चों इस तरीके से हमने जो है सार्वजनिक कंपनी और निजी कंपनी के बीच के अंतर को जाना है। बच्चों हमने कंपनी जान ली, हमने कंपनी में निजी कंपनी के बारे में जाना और जो है सार्वजनिक कंपनी के बारे में जाना। आइए अब हम देखते हैं कि कंपनी की स्थापना में विभिन्न चरण क्या है, यानी formation of company various stages. अब बच्चों ये क्या बात हो रही है या कंपनी का फॉर्मेशन क्या है, सबसे बड़ी बात यह है। तो उनमें उन सारी एक्टिविटीज़ को इन्वॉल्व किया जाता है या इंक्लूड किया जाता है जो किसी कंपनी को बनाने में या उसको अस्तित्व में लाने में हम कह सकते हैं मदद करती है। या इसे एक अच्छी भाषा में ऐसा भी कह सकते हैं कि उन सभी क्रियाओं का योग जो किसी कंपनी को उसका अस्तित्व प्रदान करती है वो क्या कहलाती है, formation of company के वेरियस स्टेजेस में आती हैं। अगर हम देखें तो इनमें बहुत सारी औपचारिकताएं पाई जाती हैं। इन्हें तीन चरणों में विभक्त किया गया है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। पहला चरण है प्रवर्तन यानी प्रमोशन, दूसरा चरण है समामेलन अथवा रजिस्ट्रेशन, जिसे हम, हम इनकॉर्पोरेशन और रजिस्ट्रेशन कहते हैं, और तीसरा चरण है व्यवसाय प्रारंभ करना। ठीक है, अब हम इन तीनों चरणों को डिटेल में एक एक करके समझेंगे। शुरुआत हम करते हैं प्रवर्तन यानी प्रमोशन से। जैसे कि ये बहुत ही कॉमन वर्ड है प्रमोशन, आपने सुना भी होगा। वैसे तो बच्चों प्रमोशन आप स्पेशली जानते होंगे मूवीज़ के प्रमोशन से। आपने देखा है वहाँ पे क्या होता है, सेलेब्स आते हैं, सेलेब्स यानी सेलिब्रिटीज़ आते हैं, वो क्या करते हैं, मीडिया को बुलाते हैं और उसको अपनी मूवीज़ को प्रमोट करते हैं। उस दौरान वो क्या करते हैं कि अपने मूवी का कॉन्सेप्ट बताते हैं, पूरा स्टोरी नहीं बताते, कॉन्सेप्ट बताते हैं, मेन कास्ट क्या है, मतलब मेन लीड रोल में कौन-कौन है, ताकि क्या कर सकें वो उसको एंटरटेनिंग बना सके, अट्रैक्टिव बना सके। और ये, ये मूवी कितने, कितनी पूंजी लग सकती है, कितने की बन सकती है, ये अप्रॉक्सीमेट रेट बना बता सकते हैं। साथ ही साथ इस मूवी का डायरेक्शन और प्रोडक्शन कौन कर रहा है ये बताते हैं। मतलब कुल मिलाकर के अपने मूवी को प्रमोट करके वो क्या देते हैं, एक जानकारी प्रस्तुत करते हैं कि इन फ्यूचर ये जो मूवी है आने वाली है और इनके डायरेक्टर्स, प्रोड्यूसर, साथ ही साथ जो मेन कास्ट है या कह सकते हैं जो मेन हीरो हीरोइन है उनके बारे में बताते हैं। और उस उसकी स्टोरी की, मूवी की स्टोरी की छोटी सी झलक जो है वो बताई जाती है या छोटा सा भाग दिखाया जाता है, बाकी कहा जाता है कि आप मूवी में देखिए। तो आप प्रमोशन वर्ड को यहाँ से समझते हैं, लेकिन हम अगर इसको बिजनेस से रिलेट करें तो क्या समझ सकते हैं या उसका कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में क्या आता है। तो अगर हम प्रमोशन को समझें तो ये भी एक प्रकार का विचार है जो चालू संस्था के रूप में परिवर्तित करने के लिए आता है। मतलब कह सकते हैं कि कोई भी प्रमोटर, जो व्यक्ति प्रमोशन करेगा वो प्रमोटर होगा, उसके मस्तिष्क में एक विचार रहेगा कि इस तरीके का बिजनेस किया जा सकता है, ये विचार आया। अब ये कोई नया इनोवेटिव ख्याल हो सकता है। अब ख्याल आने के बाद ये कैसे किया जाएगा, ठीक है, इसमें क्या-क्या संसाधन लगेंगे, इसके लिए जो पूंजी की आवश्यकता है वो कहाँ से उपलब्ध कराई जाएगी, और इस कंपनी के लिए जिन वैधानिक डॉक्यूमेंटेशन पार्ट को पूरा करना है वो किन की सहायता से पूरा हो सकता है। ये सारी चीज़ों के बारे में वो जो प्रवर्तक है यानी प्रमोटर, वो प्रमोशन के दौरान उस पर विचार करेगा क्योंकि उसको उस कंपनी का प्रमोशन करना है। तो इसमें इन सब चीज़ों को अगर हम शॉर्ट में समझें तो वो ये सोचेगा कि कंपनी किस प्रकार की होगी, उसका आकार क्या होगा, उसका स्थान कहाँ होगा, उसका स्थान जो स्वामित्व है वो किसमें किसके हाथ में होगा, साथ ही साथ उसमें जो लगने वाली पूंजी है उसको कहाँ से अरेंज किया जाएगा। अब आज के अगर दैनिक जीवन में देखें तो अगर किसी व्यक्ति को किसी कोई कंपनी खोलनी है तो वो क्या करेगा, वो क्या करता है, कंपनी सेक्रेटरी सीएस के पास जा कर के वो क्या करता है, काउंसलिंग कराता है। अभी इस समय बहुत सी ऐसी व्यक्ति एवं संस्थाएँ हैं जो कि इस तरीके के कार्य में संलग्न हैं। वो क्या करते हैं, एक आ, किसी भी व्यावसायिक टॉपिक पर या स्टार्टअप के लिए हम कह सकते हैं, ये बहुत ही कॉमन वर्ड है जो कि सामने आया है। किसी भी स्टार्टअप पर या किसी भी व्यवसाय को शुरू करने पर विचार करते हैं, उसको सार्थक बनाने की एक विधि तैयार करते हैं और जब वो तैयार हो जाता है बिज़नेस तो उस बने बनाए बिज़नेस को वो क्या करते हैं, जो लोग या जो हम इच्छुक व्यक्ति कह सकते हैं कि जो स्टार्टअप को या इस प्रकार के प्रमोशन को या इस प्रकार के व्यवसाय के प्रवर्तन जो है उसको जो है ख़रीदना चाहते हैं, उनको वो बेच देते हैं। तो हम क्या समझे प्रमोशन से? प्रमोशन है एक प्रकार का विचार है जो कि चालू संस्थान के रूप में परिवर्तित करने वाली प्रक्रिया को प्रवर्तन कहते हैं। अब इस कॉन्सेप्ट को हमने जान लिया कि प्रमोशन क्या है। तो अगर हम प्रवर्तन का अर्थ समझें तो प्रवर्तन में उन सभी क्रियाओं को संलग्न किया जाता है जो कि एक व्यावसायिक इकाई को उसका अस्तित्व प्रदान करती है। अगर हम देखें तो इनको तीन प्रकार में विभाजित किया गया है। इसमें अगर हम देखें तो जो प्रवर्तन है किस प्रकार से कार्य कर सकते हैं या व्यवसाय को तीन प्रकार से शुरू किया जा सकता है। पहला आप देख रहे हैं कि तैयार माल का क्रय विक्रय है ना, तो इसमें क्या आता है, ट्रेडिंग, ट्रेडिंग के बिजनेस की आप क्या कर रहे हैं, जो रेडीमेड जो या फिर फाइनल गुड हम बोल सकते हैं उनको क्रय विक्रय करना, तो ये ट्रेडिंग में आ जाएगा।
उसी तरह हम कह सकते हैं निर्माणी कार्य यानी मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस। इसमें क्या होता है कि रॉ मटेरियल को लेकर के उसे फिनिश्ड गुड में परिवर्तित किया जाता है, है ना। मतलब कच्चा माल को लिया और उसको अंतिम उत्पाद में बदला और ये कार्य जो है निर्माणी कार्य में आ गया। तीसरे एक प्रकार का और बिजनेस होता है जिसे हम कहते हैं सेवाएं प्रदान करना, सर्विस बिजनेस। इसको आप जो ट्रांसपोर्टेशन कंपनीज हैं जो बड़े-बड़े ट्रक्स में माल को भर कर के एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाती हैं, उनके सर्विसेज को या उनकी सेवाओं को एक उदाहरण तक ले सकते हैं। तो बच्चों प्रवर्तन को जो है या ये प्रमोशन के कार्य को है तीन प्रकार से किस प्रकार के व्यवसाय को हम कर सकते हैं या उसके बारे में विचार कर सकते हैं, ये तीन प्रकार के कार्यों में बांटा जाता है। अब हम प्रवर्तन की कुछ परिभाषाओं को देखते हैं और उसे और अच्छे तरीके से समझने का प्रयत्न करते हैं कि प्रवर्तन है क्या। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, सर गुथमैन और डूगल के अनुसार प्रवर्तन दिमाग में आने वाली उस विचार के साथ प्रारंभ होता है जिससे किसी व्यवसाय को स्थापित किया जाना है और जब तक वह व्यवसाय एक चालू संस्था के रूप में अपना कार्य प्रारंभ करने के लिए तैयार नहीं होता तब तक चलता रहता है। उसी तरह हम गस्टनबर्ग के अनुसार देखें तो उनके अनुसार प्रवर्तन के व्यावसायिक अवसरों की खोज करने तथा उनसे लाभ प्राप्त करने के उद्देश्य से पूंजी अथवा कोषों, संपत्ति तथा प्रबंध योग्यता को एक व्यावसायिक संस्था में संगठित करने के रूप में परिभाषित किया जाता है। तो अगर हम निष्कर्ष निकालें तो प्रमोशन या हम प्रवर्तन को इस प्रकार से भी समझ सकते हैं कि ये जो है एक विचार है कि हम किस तरह के कॉन्सेप्ट पे या किस तरह का बिजनेस शुरू करें और इस बिजनेस को शुरू करने से पहले है ना उसकी सारी प्लानिंग होती है, ठीक है, कि हम कौन सा बिजनेस शुरू कर सकते हैं, ये किस आकार का होगा, है ना। प्रकार में हमने देखा कि तीन प्रकार देखे, ट्रेडिंग देखा, मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस देखा, साथ ही साथ सर्विस बिजनेस भी देखा। तो इन तीनों में से हम कौन से प्रकार को अपनाएंगे, इसका आकार क्या होगा, साथ ही साथ इसमें कितनी पूंजी लगेगी, कहाँ पे स्टार्ट करना है, यहाँ स्थान की बात आती है, स्वामित्व किसका होगा उसकी बात आती है। और इन सभी चीज़ों में इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है पूंजी, उसको कहाँ से लाया जाए, उसका कहाँ से उसका अरेंज किया जाए, उसको किस तरीके से अवेलेबल कराया जाए, अरेंजमेंट हो, ये सारी चीज़ें ध्यान में रखी जाती है। और उस व्यवसाय को शुरू करने के बाद उसको मैनेज किस तरीके से किया जाए, उसका मैनेजमेंट कहाँ से, किन लोगों को उसमें रखा जाए ताकि वो व्यवसाय और आगे बढ़े। इन सारे विचारों को एक अच्छा सा आकार दे करके, स्वरूप दे करके जो बात आती है कि एक व्यवसाय को चालू संस्था में परिवर्तित किया जाता है, वही प्रवर्तन है या प्रमोशन हम कह सकते हैं।
अब हमने प्रमोशन जान लिया है। आइए अब हम देखते हैं कि प्रवर्तन की अवस्थाएँ क्या हैं।